दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, स्टेट बैंक में पीओ के दो हज़ार छप्पन पदों पर भर्तियां 25 अक्टूबर से पहले करें अप्लाई। जी हां, देश के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक ने पीओ के दो हज़ार छप्पन पदों पर भर्ती निकाली है। इन पदों के लिए आवेदन प्रक्रिया 5 अक्टूबर यानी मंगलवार से शुरू हो चुकी है। इच्छुक उम्मीदवार S B I dot C O dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की अंतिम तिथि 25 अक्टूबर 2021 निर्धारित की गई है। जानकारी के लिए बता दें कि प्रारंभिक परीक्षा नवंबर या दिसंबर 2021 में संभावित है। वहीं मेंस परीक्षा दिसंबर 2021 में संभावित है। इंटरव्यू फरवरी 2022 के दूसरे या तीसरे सप्ताह में आयोजित होगा। परीक्षा का रिजल्ट फरवरी या मार्च 2022 में घोषित किया जाएगा। साथ ही इसमें शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में स्नातक की डिग्री होना अनिवार्य है। फाइनल ईयर में पढ़ाई कर रहे छात्र भी आवेदन कर सकते हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में टूटा महागठबंधन, उपचुनाव में कांग्रेस ने दोनों सीटों पर उतारे कैंडिडेट, राजद भी मैदान में। जी हां, बिहार की दो विधानसभा सीटों पर हो रहे उपचुनाव में राजद से दो दो हाथ करने पर उतारू कांग्रेस ने भी अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। मंगलवार की शाम अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने दोनों सीटों के लिए उम्मीदवार की औपचारिक घोषणा कर दी है। पार्टी ने मुंगेर जिले के तारापुर से राजेश कुमार मिश्रा तो दरभंगा के कुशेश्वर स्थान से अतिरेक कुमार को उम्मीदवार बनाया है। उम्मीदवारों के चयन में पार्टी ने समीकरण का पूरा ख्याल रखा है। अतिरेक कुमार कांग्रेस के वरिष्ठ नेता व पिछली बार कुशेश्वर स्थान से चुनाव लड़ने वाले अशोक राम के बेटे हैं, जबकि राजेश मिश्रा लंबे समय तक अमेरिका में रहने के बाद पिछली बार निर्दलीय चुनाव लड़े थे। अगली बड़ी खबर, उपचुनाव में कांग्रेस की मदद करेगी जाप, पप्पू यादव के निशाने पर तेजस्वी और भाजपा, लगाया आरोप बीजेपी और आरजेडी के बीच समझौता। जी हां, जेल से पाँच महीने बाद बाहर आए जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पप्पू यादव ने तेजस्वी यादव और भाजपा पर जमकर निशाना साधा है। बगैर किसी का नाम लिए पप्पू यादव ने कहा कि विपक्ष के एक नेता पर करोड़ों के भ्रष्टाचार के आरोप है, पर ईडी और सीबीआई कोई कार्रवाई नहीं करेगी। भाजपा और विपक्ष की इस पार्टी के बीच आंतरिक समझौता है, सिर्फ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से सवाल करते हैं, भाजपा से नहीं। साथ ही उन्होंने कहा कि राज्य सरकार जनता के प्रति उदासीन होगी तो जाप सड़क पर उतरेगा। पप्पू यादव ने कांग्रेस से आग्रह किया कि वह खुद बिहार में एक मजबूत विपक्ष की भूमिका निभाए। उपचुनाव में यदि कांग्रेस मजबूत उम्मीदवार देती है तो जाप जरूर सहयोग करेगी।
अगली बड़ी खबर, कन्हैया के बाद पप्पू पर नजर, गठबंधन का पेच सुलझा तो अपने जाप सहित कांग्रेस में शामिल होंगे पप्पू यादव, पार्टी को मिलेगा बड़ा यादव का चेहरा। जी हाँ, कांग्रेस कन्हैया कुमार के बाद अब पप्पू यादव को पार्टी में शामिल करना चाहती है। उनको जन अधिकार पार्टी के विलय का प्रस्ताव भी दिया गया है, लेकिन पप्पू गठबंधन चाहते हैं। बताया जा रहा है कि बातचीत अंतिम दौर में है। उम्मीद है कि पप्पू यादव की बात मान जाएंगे। मंगलवार को पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर उन्होंने इसके संकेत भी दिए हैं। उन्होंने कहा कि बुधवार को कोर कमेटी की बैठक करूंगा, कांग्रेस की पूर्व सांसद और पत्नी रंजीत रंजन से बात करूंगा, इसके बाद राहुल गांधी से मुलाकात करूंगा। कांग्रेस में शामिल होने के सवाल पर कहा कि कांग्रेस पार्टी तो राजा है और मैं रंक हूं। अगली बड़ी खबर, अब नए नाम से जाने जाएंगे चिराग और पारस की पार्टी, हेलीकॉप्टर और सिलाई मशीन मिले चुनाव चिन्ह। जी हाँ, चिराग पासवान और पशुपति पारस की पार्टी को नया नाम और निशान मिला है। लोजपा के चुनाव चिन्ह बंगला को निर्वाचन आयोग ने जब्त करने के बाद अब दोनों खेमों को नया चुनाव चिन्ह दे दिया गया है। चिराग पासवान और पशुपति पारस की पार्टी का नाम भी अब अलग अलग तय हो गया है। चुनाव आयोग ने चिराग और पशुपति पारस की पार्टी का अलग अलग नाम और चुनाव चिन्ह दे दिया है। चिराग पासवान की पार्टी अब लोक जनशक्ति पार्टी के नाम से जानी जाएगी। उनकी पार्टी का चुनाव चिन्ह भी अब हेलीकॉप्टर होगा। वहीं पशुपति पारस की पार्टी का नाम राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी होगा। उनको सिलाई मशीन का चुनाव चिन्ह निर्वाचन आयोग ने दिया है। बड़ी खबर, महालय के साथ मां का आह्वान होगा आज, सात को कलश स्थापना, पंद्रह अक्टूबर को दशमी के साथ होगा विसर्जन। जी हां, घर से लेकर बाजार तक लोगों ने तैयारी शुरू कर दी है। पूजन सामग्री दुकानों पर जहां लोग की भीड़ लग रही है, तो दशहरा को लेकर कपड़े से लेकर श्रृंगार आदि दुकानों पर भी रौनक देखते ही बन रहा है। सात अक्टूबर गुरुवार को कलश स्थापना के साथ शारदीय नवरात्र शुरू होगा। इससे एक दिन पहले बुधवार को महालया अर्थात माह का आह्वान पूजा होगा। महालया को लेकर श्रद्धालु उत्साहित है। दुर्गा मंदिरों में महालया को लेकर तैयारी हो गई है। आपको बता दें कि इस बार शारदीय नवरात्र की शुरुआत सात अक्टूबर 2021 से होकर पंद्रह अक्टूबर 2021 शुक्रवार तक है। शारदीय नवरात्रि की शुरुआत अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से होती है। पंचांग के अनुसार इस बार मां का आगमन डोली पर हो रहा है तो प्रस्थान हाथी पर हो रहा है। बड़ी खबर, पटना जू में फ्री एंट्री बंद, जबरदस्त भीड़ होने के बाद वापस लिया गया फैसला, अब एंट्री के लिए लगेगी फीस। जी हाँ, पटना जू में फ्री एंट्री को अब खत्म कर दिया गया है। बिहार के वन एवं पर्यावरण विभाग ने घोषित तारीख से तीन दिन पहले ही फ्री एंट्री खत्म कर दी है। वाइल्ड लाइफ वीक के मौके पर विभाग की तरफ से दी गई छूट को पटना जू में लग रही जबरदस्त भीड़ को देखते हुए खत्म कर दिया गया है। अब आज यानी 6 अक्टूबर से जू में एंट्री के लिए आपको फीस देना पड़ेगा।
अगली बड़ी खबर, दिवाली से पहले पटना मेट्रो रेल प्रोजेक्ट को मिल जाएगा अपना लोगो, पचहत्तर हजार डिजाइन में एक का होगा चयन। जी हाँ, पटना मेट्रो के लोगों के लिए अभी कुछ दिन और इंतजार करना होगा। मेट्रो लोगों के लिए बिहार के अलावा उत्तर प्रदेश, झारखंड, दिल्ली, मुंबई समेत देश भर से करीब पचहत्तर हजार डिजाइन आई है, जिनकी स्क्रीनिंग का काम अभी किया जा रहा है। इसमें करीब 2000 डिजाइन सिर्फ पटना के लोगों द्वारा भेजी गई है। बड़ी संख्या में डिजाइन के आवेदन आने से अंतिम चयन में काफ़ी समय लग रही है। उम्मीद है कि दिवाली का मध्य नवंबर तक पटना मेट्रो का लोगो फाइनल हो जाएगा। आपको बता दें कि जिन प्रतिभागी के बनाए लोगों का चयन होगा उसे प्रथम विजेता के तौर पर पचास हजार का नगद पुरस्कार दिया जाएगा। दूसरे स्थान वाले को पच्चीस हजार और तीसरे स्थान वाले को ग्यारह हजार रुपये दिए जाएंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में किडनी मरीजों को मुफ्त में मिलेगी डायलिसिस की सुविधा, मंगल पांडे बोले खरीदी जाएगी और मशीनें। जी हाँ, बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि राज्य के सरकारी अस्पतालों में किडनी के मरीजों को मुफ्त डायलिसिस की सुविधा दी जा रही है। प्रदेश में 175 डायलिसिस मशीन है, आवश्यकता पड़ने पर और मशीनें खरीदी जाएगी। मंत्री पांडे ने कहा कि सरकार गरीब मरीजों को मुफ्त बेहतर इलाज मुहैया कराने के लिए कटिबद्ध है। राज्य के 38 में से 35 जिलों में मेडिकल कॉलेज अस्पताल या सदर अस्पताल में मुफ्त डायलिसिस व्यवस्था है। अगली बड़ी खबर, तेज प्रताप के दावे पर लालू ने लगाया विराम, कहा मुझे किसी ने बंधक नहीं बनाया। जी हाँ, राजद प्रमुख लालू प्रसाद ने कहा कि मुझे किसी ने बंधक नहीं बनाया है। मैं एम्स के डॉक्टर रमेश यादव से रोज आग्रह करता हूं कि बिहार कब जा सकते हैं। डॉक्टरों ने पानी ज़्यादा नहीं पीने की सलाह दी है। दिन भर में एक लीटर पानी लिक्विड के साथ लेता हूं। डॉक्टरों की सलाह लेकर समय निकाल कर आपके बीच आएंगे, आएंगे तो सभी से मिलेंगे। सेहत में काफ़ी सुधार हुआ है, डॉक्टर साहब छोड़ेंगे तो आएंगे। लालू मंगलवार को राजद के प्रदेश कार्यालय में पार्टी के प्रशिक्षण शिविर के अंतिम दिन उत्तर बिहार के पार्टी के जिला व प्रखंड अध्यक्षों को सम्मेलन को वर्चुअल माध्यम से संबोधित कर रहे थे। अगली बड़ी खबर, पटना में कम हुए सोने और चांदी के भाव, जाने ताजा रेट। जी हां, स्थानीय सराफा बाजार में मंगलवार को नरमी का रुख देखने को मिला। चांदी का भाव दो सौ रुपये प्रति किलो गिर गया, तो वहीं सोने के भाव में पचास रुपये प्रति दस ग्राम की राहत मिली है। बाजार में त्योहार खपत बढ़ने का कयास लगाया जा रहा है। चांदी के भाव में कल दो सौ रुपये प्रति किलो की नरमी आई। चांदी का भाव बासठ हजार दो सौ रुपये प्रति किलो पर आ गया है। एक दिन पूर्व चांदी के भाव में तीन सौ रुपये प्रति किलो की तेजी दर्ज की गई थी। सोना बिटूर का भाव कल पचास रुपये प्रति दस ग्राम नरम होकर अड़तालीस हजार तीन सौ रुपये पर आ गया है।
अगली बड़ी खबर, गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल कराने के लिए अब देने होंगे पाँच हजार रुपये। जी हाँ, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने कल यह जानकारी दी है कि साल 2022 के अप्रैल महीने से वाहन मालिकों को रजिस्ट्रेशन के रिन्यूअल के लिए पाँच हजार रुपये का भुगतान करना होगा। पंद्रह साल पुराने वाहन के रजिस्ट्रेशन में नए वाहन के रजिस्ट्रेशन की अपेक्षा आठ गुना अधिक खर्च आएगा। हिंदुस्तान टाइम के अनुसार पंद्रह साल पुरानी कार के लाइसेंस के नवीकरण का शुल्क पाँच हजार रुपये होगा और नए वाहन के रजिस्ट्रेशन के लिए सिर्फ छः सौ रुपये देने होंगे। वहीं पंद्रह साल से अधिक पुरानी बाइक के रजिस्ट्रेशन का शुल्क एक हजार रुपये होगा, जबकि नए वाहनों के पंजीकरण के लिए केवल तीन सौ रुपये का खर्च आएगा। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी की पैंसठवीं परीक्षा का परिणाम सात अक्टूबर को होगा जारी। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोग की पैंसठवीं परीक्षा के परिणाम सात अक्टूबर को संभावित है। पैंसठवीं बीपीएससी में चौदह विभागों में चार सौ तेईस पदों पर नियुक्ति होनी है। आपको बता दें कि नियुक्ति को लेकर रिजल्ट जारी करने के लिए आवश्यक प्रक्रिया जारी है। आयोग के संयुक्त सचिव सह परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि अभ्यर्थी परीक्षा परिणाम www.bpsc.bihar.nic.in पर जाकर देख सकते हैं। बड़ी खबर, बिहार में उच्च माध्यमिक विद्यालयों में बहाल होंगे पाँच हजार तीन सौ चौंतीस प्रधान अध्यापक, प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति का प्रस्ताव भी तैयार। जी हाँ, राज्य के पंचायतों में नव स्थापित उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधान अध्यापकों के सृजित पाँच हजार तीन सौ चौंतीस पदों को वित्त विभाग से मंजूरी मिल गई है। शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार की ओर से इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है। इसके बाद बिहार लोक सेवा आयोग को प्रधान अध्यापकों के पदों पर बहाली के लिए अधियाचना जल्द भेजी जाएगी। इसके साथ ही प्रारंभिक विद्यालयों में बिहार लोक सेवा आयोग से चालीस हजार पाँच सौ अठारह पदों पर प्रधान शिक्षकों की बहाली संबंधी अधियाचना भेजने का प्रस्ताव भी तैयार हो चुका है। अगली बड़ी खबर, एक तरफा जीत के साथ मुंबई की प्लेऑफ की उम्मीद बरकरार, टॉप फोर की रेस से बाहर हुई आरआर। जी हां, आईपीएल फेज टू में मंगलवार को टूर्नामेंट का इक्यावनवां मुकाबला मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला गया। मुंबई इंडियंस ने एक तरफा अंदाज में यह मुकाबला आठ विकेट से जीतकर अपने नाम किया। मुंबई के सामने मात्र इक्यावन रनों का टारगेट था, जिसे टीम ने आठ दशमलव दो ओवर के खेल में दो विकेट के नुकसान पर ही हासिल कर लिया। इस जीत के साथ ही मुंबई की प्लेऑफ में जगह बनाने की उम्मीद अभी भी बरकरार है। बारह अंकों के साथ मुंबई इंडियंस अब पांचवें पायदान पर पहुंच गई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि क्या पप्पू यादव को कांग्रेस में शामिल होना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।